हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आज हम आपको ब्रेड का मीठा समोसा बटरफ्लाई वाला बताएँगे। खोए से भरा हुआ है ये। और इसके लिए मैंने, आप देख सकते हैं कितना टेस्टी लग रहा है। इसके लिए मैंने चार ब्रेड ले लिए हैं। ये ताज़े ब्रेड हैं। ताज, चार ब्रेड लेने के बाद उसमें मैंने कुछ ड्राई फ्रूट भी डाल रखे हैं। इसको मैंने बारीक बारीक करके काट रखा है। ये काजू है, बादाम है, आप कोई भी और ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। और ये है तीन चम्मच के लगभग खोआ है, क्योंकि मुझे चार ब्रेड का बनाना है। और ये शुगर है, चीनी। चीनी आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसको स्किप कर सकते हैं। ये थोड़ा सा मैंने दो चम्मच के लगभग दूध ले लिया है। ये दूध को मुझे किनारे किनारे चिपकाना होता है। अब मैंने ब्रेड को ले लिया है। ब्रेड को अब किनारे किनारे इसके जो ब्राउन कलर के हैं, इसको मुझे निकाल देना है चाकू की सहायता से। इस तरह से मैंने चारों तरफ़ से निकाल दिया है, आप देख सकते हैं। इस तरह से मुझे निकालना है। और इसी तरह से मैंने चारों ब्रेड के किनारे किनारे निकाल दिया है। आप ये देखिए, मैंने चारों तरफ़ से निकाल दिया है ब्रेड को। अब इस तरह से मैंने ब्रेड को बेलन की सहायता से हल्के हाथों से बेलना है ताकि वो टूटे ना। और ये जो मैंने खोआ रखा था उसमें थोड़ा सा चीनी या शुगर मिला दिया है। और इसमें ये ड्राई फ्रूट है, काजू बादाम, इसको भी मैंने अच्छे से मिक्स करके अच्छे से मिक्स कर दिया है। आ, दोनों आ, मतलब सारा चीनी और ड्राई फ्रूट मिल गया है। इसी तरह से ब्रेड के ऊपर मुझे अच्छे से फैला देना है चारों तरफ़ से। और ये मेरा मैंने इसको चारों तरफ़ से फैला दिया है। फिर मैंने जो दूध ले रखा था वो दूध को किनारे किनारे चम्मच की सहायता से डालेंगे ताकि मुझे उसको चिपकाना है, ब्रेड को ब्रेड को चिपकाना है ताकि वो खुले ना। इस तरह से मैं अब उसके ऊपर से मैंने दूसरा ब्रेड भी लगा क्योंकि मैंने दोनों ब्रेड पे ही दूध लगाया था। आप दोनों ब्रेड पे ही दूध किनारे किनारे लगा लीजिएगा और उंगली की सहायता से इसको प्रेस करके दबा दीजिएगा ताकि ये खुले ना। इस तरह से अच्छे से दबा देना है, एकदम पास पास से दबा देना है ताकि ये खुले ना, नहीं तो ये तेल में फैल जाएगा। अब मैंने दूसरा भी डाल लिया है और कढ़ाई मेरी गर्म हो गई, मैंने इसमें तेल डाल दिया था। उसको मैंने ब्रेड को डाल दिया है इसको। अब इसे मुझे ब्राउन होने तक ही बनाना है। पहले मैंने हाई फ्लेम पे रखा था, फिर मैंने मीडियम फ्लेम पे रख गया, रख दिया था। अभी एक तरफ़ से लाल हो जाएगा, फिर दूसरी तरफ़ से मुझे लाल करना है। ये थोड़ा सा करारा होगा तो करारा रहेगा तो खाने में टेस्टी लगेगा।
इस तरह से मुझे बार बार इसको चलाना है ताकि ये दोनों तरफ़ से ब्राउन हो जाए। ये एक तरफ़ से लाल हो गया है, अब मुझे दूसरी तरफ़ से भी ब्राउन करके और उसको निकाल देना है। इस तरह से मैंने दूसरा ब्रेड भी डाल दिया है। अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल दूँगी सारा तेल इसको निचोड़ने के बाद। इस तरह से मैंने इसको प्लेट में निकाल दिया है। दूसरा वाला भी ब्रेड ब्रेड मेरा ब्राउन हो गया है लगभग। इसको भी एक तरफ़ से पलट के दूसरी तरफ़ पलटना है। ये थोड़ा सा वाइट दिख रहा है, इसको भी थोड़ा सा ब्राउन करना है। उसके बाद मैंने गैस को बंद कर दिया है, ये भी मेरा रेडी हो गया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल के अब मैं इसके लिए चाशनी बनाऊंगी थोड़ी सी। मैंने फ्राई पैन को गैस पे रख दिया है, इसमें आधा कप के लगभग पानी डाल दूँगी और दो तीन चम्मच के लगभग इसमें चीनी या शुगर आप इसमें डाल सकते हैं। और इसको मैंने अच्छे से मिक्स करके थोड़ी सी पानी और डालनी होगी क्योंकि थोड़ा सा कम लग रहा है। इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। और इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे, बस चीनी गल जाए मेरी, चिपचिपा नहीं बनाना है ज़्यादा। इस तरह से मुझे बार बार इसको चलाना है। चीनी गल जाएगी, उसके बाद मैं ब्रेड को जो बना के रखा है मैंने बटरफ्लाई ब्रेड, उसको मैं चाकू की सहायता से तिकोने में काट लूँगी। इस तरह से मुझे काट लेना है क्योंकि ये अच्छे से कट जाता है क्योंकि ये करारा है। इस तरह से मैंने दोनों ब्रेड को काट लिया है। अब मैंने इसे फ्राई पैन में डाल दिया है। जो चाशनी थी, हल्की हल्की चाशनी लगानी है, ज़्यादा डुबो कर नहीं लगानी है, बहुत मीठा हो जाता है। इस तरह से मेरा ये कटलेट तैयार हो गया है। और मेरे चैनल पे बने रहिएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट्स में बताइएगा ये कैसा बना था। और नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाना मत भूलें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ही ना भूलें। इस तरह से मैंने अलट पलट करके जितनी चाशनी है सब उसको सॉफ्ट कर लेना है, क्योंकि मैंने ज़्यादा चाशनी डाली क्योंकि ये बहुत मीठा हो जाता है। हल्का हल्का रहेगा तो बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये करारा है, इसको गर्म ही गर्म खाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरह से मेरा बटरफ्लाई समोसा खोए वाला ब्रेड का रेडी हो गया है। अब इसको हम प्लेट में सर्व करेंगे। इस तरह से मुझे प्लेट पे सर्व करना है। कोई भी मेहमान आए झटपट आप बना दीजिए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, करारा भी है। और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाना मत भूलिएगा और अपने फैमिली में ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।